So what's up guys, कैसे आप सभी। तो फाइनली आज से हमारी pokemon go के beginner to pro series होने जा रही है चालू। एंड ये सीरीज का पहला पार्ट होने जा रहा है। एंड इस पार्ट के अंदर हम बात करेंगे कि आपको pokemon go को कहां से डाउनलोड करना है एंड किस तरीके से अकाउंट को क्रिएट करना है, then किस तरीके से छोटी मोटी सारी चीज़ों को सेटअप करते हुए आगे की ओर बढ़ना होगा। एंड लास्ट में हम करेंगे एक छोटा सा गेम प्ले, ठीक है। तो ये पहला पार्ट है और पहला पार्ट ही हमेशा जो है एक बेसिक पार्ट होता है, तो आपको इसको बिल्कुल भी मिस नहीं करना, ठीक है गाइस, क्योंकि जो इसका अगला पार्ट होगा वो इससे इंटरलिंक होगा। और अगर आपको पिछला पार्ट ही नहीं पता होगा तो यार अगले पार्ट की ओर कैसे बढ़ पाओगे, है ना। तो इस पार्ट को पूरा एंड तक देखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना, ठीक है। तो चलिए यार चलते हैं अपने वीडियो के मेन पार्ट की ओर। तो गेम को डाउनलोड करने से पहले आप लोगों के लिए ये जानना जरूरी है कि ये किस जो डिवाइस के अंदर गेम प्रॉपर्ली वर्क करेगी। तो पहला रिक्वायरमेंट ये होने वाला है कि आपका डिवाइस के अंदर जो एंड्रॉयड वर्जन है वो 7 या उससे ऊपर होना चाहिए, ठीक है। एंड्रॉयड 6 या 5 नहीं चलेगा, एंड्रॉयड 7 या उससे ऊपर होना चाहिए, पहला रिक्वायरमेंट। दूसरा होना चाहिए कि आपका जो डिवाइस का रैम है वो ऑलमोस्ट 3 GB होना चाहिए, ठीक है। 2 GB में भी चल जाएगा, बट उसके अंदर आपको काफ़ी लैग वगैरह देखने को मिलेगा। तो मैं प्रीफर करूँगा कि आप जो 3 GB RAM लेकर चलो, ठीक है। तो इतना होने के बाद अब आपको सिंपली ओपन कर लेना है अपना गूगल। गूगल पर जाने के बाद आपको लिखना है PG shop. अब ये PG shop क्या है यार, इतना डिटेल में मत जाओ, जो मैं कह रहा हूँ आप सिंपली वो करो, ठीक है। PG shop का जो पहला लिंक आएगा उसके ऊपर क्लिक करना, then ऊपर ऊपर आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा, इसको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर जो है ये डाउनलोड होने लग जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। एंड बस इंतजार करना, ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। और बाकी याद रहे कि आपको ये प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं करना है, आपको ये गूगल या फिर कोई और ब्राउज़र से डाउनलोड करना है, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी गेम डाउनलोड हो चुकी है और pokemon go ही हुई है और कोई सी गेम डाउनलोड नहीं हुई है, ठीक है। जो आप लोगों को लग रहा होगा कि ना ये PG shop वगैरह क्या है, तो ये pokemon go ही है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हम वेट करते हैं अपनी जो है लोडिंग स्क्रीन आने का। तो इतना आने के बाद आपको सिंपली अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देना है, बट आपको एक्चुअल नहीं डालनी है, जो मैं डालूंगा आपको सिंपली वो डालनी है। तो इतना करने के बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। फिर अब आपको क्लिक करना है न्यू प्लेयर के ऊपर, क्योंकि आप एक न्यू प्लेयर हो तो आपको न्यू प्लेयर के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप एक पुराने प्लेयर होंगे तो आपको फिर बाद में रिटर्निंग प्लेयर के द्वारा जो है गेम के अंदर साइनिंग करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात की बात है, फिलहाल आप न्यू प्लेयर के ऊपर क्लिक कर दो। Then अब आपकी बारी आती है यहाँ पर अकाउंट को क्रिएट करने की। तो यहाँ पर मैं आपको प्रीफर करूँगा कि आप गूगल या फिर फेसबुक लेकर चलो, इन दोनों में से आप किसी से अपना अकाउंट बनाओ। पोकेमॉन ट्रेनर क्लब एक जो है एडिशनल ऑप्शन है, ये मतलब कि इतना काम का नहीं है, आप इन दोनों में से कोई ऑप्शन को चूज़ करके अपना जो है अकाउंट को क्रिएट करो। तो मैं आपको प्रीफर करूँगा कि आप गूगल से बना लो, क्योंकि गूगल काफ़ी आसान रहता है याद करना, ठीक है। तो फिलहाल मैंने अपना जो है एक अकाउंट को चूज़ कर लिया है गूगल के लिए, मतलब कि अकाउंट को सेटअप करने के लिए। एंड कुछ ही देर में जो है आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा और फिर आपके सामने आएगी pokemon go का इंटरफेस, यानी कि लोडिंग स्क्रीन, ओके।
तो अब आपको जो है कुछ परमिशन को अलाउ करना होगा जो जो ये मांगता जाता है, एंड सारी परमिशन को अलाउ कर देना बेफिक्र। तो अब आप देख सकते हो कि आपके सामने कुछ इस तरीके का यहाँ पर इंटरफेस आया है। तो इसको रहने दीजिए, आपको सिंपली कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है और एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक कर देना। एंड इतना करने के बाद जो है अब मतलब कि ऐसा ऐसा लोडिंग स्क्रीन आता जाएगा। तो भैया ये जो अंकल आपको दिख रहे हैं ये है अपने प्रोफेसर ओक, जो कि आपको जो है इंस्ट्रक्शंस देंगे आपके गेम को प्ले करने के लिए, ठीक है। तो जस्ट इनके ऊपर टैप करते जाओ और इसको स्किप करते जाओ, ये फालतू का यहाँ पर दोगलापन है। एंड अब आपको सिंपली अपना कोई भी कैरेक्टर चूज़ कर लेना है, मेल या फीमेल जो भी आप लेना चाहो। तो यहाँ पर मैंने मेल को सिलेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पर अब आप जो है अगर कुछ आउटफिट वगैरह इसकी चेंज करना चाहते हो, लुक वगैरह में कुछ करना चाहते हो चेंजेस, तो कर सकते हो। बाकी मतलब कि अभी मेरे को करना नहीं है, अभी मैं आपको सिर्फ सिखा रहा हूँ, तो मैं कर देता हूँ इसको आगे की तरफ स्किप। बाकी आप बाद में भी कर सकते हो अगर आप करना चाहो, ठीक है। तो यहाँ पर हम कर देते हैं येस। एंड अब आप देख सकते हो कि आपके सामने कुछ इस तरीके की जो है यहाँ पर ये लोडिंग स्क्रीन यहाँ पर अपीयर हो जाती है। सो सबसे पहले अब आपको ये बोल रहा है कैच ए पोकेमोन। अब पोकेमोन क्या है, जो आपको यहाँ पर जो आजू बाजू में दिख रहे हैं ना, ये तीन मतलब कि जानवर जैसे, ये है आपके पोकेमोन। अब जस्ट आपको इनके ऊपर टैप करना है, किसी के ऊपर भी टैप कर देना जो सा आपका मन करे, ठीक है। एंड टैप करने के बाद जो भैया ये AR वगैरह को ऑफ कर देना अगर आपका ऑन रहता है तो। एंड अब आप देख सकते हो ये है आपका पोकेमोन जो कि है बल्बासौर, ठीक है। तो जस्ट आपके जो है यहाँ पर ये होती है एक पोकेबॉल जिससे आप इसको कैच करोगे। तो पोकेबॉल को आपको जो है मतलब कि इसके ऊपर सिंपली फेंक देना है। तो पोकेबॉल को थ्रो करने के लिए काफ़ी सारे स्टाइल अवेलेबल है गेम के अंदर, बट आप एक बिगिनर हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको सिंपली जो है ना मतलब कि आगे की तरफ फेंक दो, कुछ इस तरीके से जिस तरीके से मैं फेंक रहा हूँ। एंड इस तरीके से जो है आपका पोकेमॉन पोकेबॉल के अंदर आ चुका है। अब ये थोड़ा टाइम लेगा इसको कैच करने में, और यहाँ पर हमारा पोकेमॉन सक्सेसफुली कैच हो चुका है। ओके, एंड जस्ट ओके के ऊपर क्लिक करो और आपका जो पोकेमॉन है वो पोकेडेक्स के अंदर रजिस्टर हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हो कि ये है आपका पोकेमॉन जो कि आपकी इन्वेंट्री के अंदर आ चुका है। सो अब आपके सामने अगेन कुछ जो है लोडिंग इंस्ट्रक्शंस आएंगे जिनको आपको स्किप करना है। तो अब बारी आती है आपको अपने निकनेम को चूज़ करने की। तो निकनेम के अंदर आप कुछ भी डाल सकते हो। सो फिलहाल आप अपना नेम ही डालना जो कि आपको बाद में याद रहे। सो जस्ट लाइक मैं यहाँ पर अपना नेम डाल देता हूँ, ठीक है। एंड चलो यहाँ पर मैं कुछ भी डाल देता हूँ 9090, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ये नाम डाल दिया है अपना। तो फिर इसके बाद आपको सिंपली ओके के ऊपर क्लिक कर देना है और येस के ऊपर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर आपका जो है निकनेम सेट हो जाएगा गेम के अंदर। सो अब इसको स्किप करो और अब ये आपको बोल रहा है टाइम टू वॉक पॉकेस्टॉप की तरफ। अब ये क्या है पॉकेस्टॉप, बाद में बताऊंगा, ठीक है। अभी फिलहाल let's go के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर आपका लेवल अप हुआ है, यानी कि आपने जो पोकेमॉन कैच किया था ना उससे आपको मिली है एक्सपी, और एक्सपी बहुत मैटर करती है आपके गेम के अंदर लेवल अप करने के लिए, ठीक है। तो ये बहुत डिटेल की बात है जो कि मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल आपका यहाँ पर लेवल अप हो चुका है, तो आप जस्ट क्रॉस के ऊपर क्लिक कर दो। एंड I think so आपको गेम के अंदर की साउंड काफ़ी आ रही होगी, तो मैं इसको जो है अभी के लिए ऑफ कर देता हूँ, थोड़ी सी रहने देता हूँ, ठीक है, ताकि मतलब कि आपको बोरियत ना लगे कि गेम के अंदर कुछ म्यूजिक वगैरह तो है ही नहीं। ओके, तो चलो वाइब्रेशन वगैरह ऑफ कर देता हूँ।
सो गाइस ये आपका जो है फिलहाल यहाँ पर अकाउंट पूरी तरीके से सेटअप हो चुका है। एंड अब आपकी बारी आती है दो चार छोटी मोटी चीज़ों को समझने की, जो कि आपकी बाद में फिर मदद करेगी इस गेम को अपने आप खेलते समय, ठीक है। तो ये अभी आपके सामने जो ये मतलब कि नीला कलर का जो खड़ा हुआ है ना सामने, इन्हें बोलते हैं पोकेस्टॉप, ठीक है। तो आपको सिंपली इनके ऊपर एक बार जो है टैप करना है। टैप करने के बाद ही ये आपको बोलेगा इसको घुमाने के लिए। अब घुमाना कैसे है, जस्ट आपको जो है इसको ऐसे मतलब कि किसी भी डायरेक्शन में घुमा देना। आपका ये घूमते ही जो है कुछ आइटम ये देगा आपको घुमाने पर। एंड ये आइटम आपकी मदद करेंगे पोकेमॉन्स को कैच करने पर, पोकेमॉन्स को गेट करने पर, मतलब कि बहुत सारे आइटम ये आपको देगा पोकेस्टॉप जब आप इसको स्पिन करोगे यानी कि रोटेट करोगे। एंड इसी तरीके से बाकी भी है, तो आप ऐसे ऐसे इनको जो है रोटेट करते जाना, आपको आइटम्स काफ़ी सारे इजीली मिल जाएंगे इनको रोटेट करने पर। ओके गाइस, और अभी आप देख सकते हो कि आपका अगेन लेवल अप हो चुका है, क्योंकि जो आपने पोकेस्टॉप स्पिन करे थे ना उनसे भी आपको एक्सपी मिलती है, ठीक है। और ऐसे ही बहुत सारे तरीके हैं गेम के अंदर एक्सपी को लेने का, जिससे आपका लेवल अप होता रहेगा। ओके गाइस, तो चलो फिलहाल मैं आपको बताता हूँ कि मैंने आपको जो है ये पीजी शॉप क्यों डाउनलोड करवाया, पोकेमॉन को डाउनलोड क्यों नहीं करवाया। तो देखो जो ये पीजी शॉप है ना वो आपको इनबिल्ट जॉयस्टिक देता है, जिसकी मदद से जो है आप अपने कैरेक्टर को कहीं भी रोटेट कर सकते हो, कहीं भी घुमा सकते हो ईजिली। बाकी अगर मैं बात करूँ इस गेम की, तो ये जो है एक रियल टाइम गेम है, यानी कि आपको जो है घर से बाहर निकलना पड़ेगा। अगर आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो उसके अंदर आपको जो है ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता है जॉयस्टिक वगैरह, जिससे मतलब कि आप फिर क्या करोगे ना, आपको घर से बाहर निकलना ही पड़ेगा, तब जाकर आप इस गेम को खेल पाओगे ऐसे चल चल के। वरना तो इस एप्लीकेशन के अंदर आपको जो है ये इनबिल्ट जॉयस्टिक मिल जाती है, जिससे आप जो है घर पे बैठे बैठे आराम से जो है कहीं भी जाकर इस गेम को प्ले कर सकते हो बड़ी आसानी से। ओके, तो ये इसलिए मैंने आपको डाउनलोड करवाया है ये पीजी शॉप, क्योंकि इंडिया के अंदर आपको जो है ये जो पोकेस्टॉप आपको दिख रहे हैं ना, ये नहीं दिखते हैं। और फिलहाल हम जो है किसी और कंट्री के अंदर है इस गेम के अंदर, लाइक हम जो अभी I think so New York के अंदर है, तब जाकर आपको यहाँ पर इतने सारे पोकेस्टॉप दिख रहे हैं। बाकी अगर मैं इंडिया के अंदर जाऊँगा ना तो आपको वहाँ पर बहुत कम पोकेस्टॉप देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से जो है मैंने आपको ये पीजी शॉप प्रीफर करा है डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। और इस पीजी शॉप के अंदर आपको जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि आपके गेम प्ले को इन्हेंस करने में मदद करेंगे। तो इनके बारे में मैं बाद में बात करूँगा। तो फिलहाल अभी आप एक Beginner है तो मैं आपको Beginner की तरह ट्रीट करता हूँ। तो आपको मतलब कि पोकेमॉन पकड़ना आ ही गया होगा जहाँ तक मेरे को यकीन है। तो देखो आपको पोकेमॉन के ऊपर क्लिक करना है, पोकेमॉन अपीयर हो जाएगा। तो आपको सिंपली इसके ऊपर जो है कुछ इस तरीके से पोकेबॉल को थ्रो कर देना है। थ्रो करने के बाद अगेन ये 2-4 बार घूमेगा, फिर आपका पोकेमॉन कैच हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरीके से आपको जो है पोकेमॉन को कैच करते जाना है। तो फिलहाल हमारा दोबारा से लेवल अप हो चुका है। आपको लग रहा होगा कि लेवल अप करना काफ़ी आसान है, बट ऐसा नहीं है। ये आपका जो है सिर्फ शुरू शुरू में मोटिवेशन देने के लिए है, क्योंकि शुरू शुरू में लेवल अप करना बहुत आसान होता है। आप लेवल 10 तक बहुत ईजिली पहुंच जाओगे, बट उसके बाद आपको मतलब कि बहुत मतलब कि गेम को प्ले करना पड़ेगा, तब जाके लेवल अप होता जाएगा, ठीक है। और इसी तरीके से आप बाकी के पोकेमॉन को कैच करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो। एंड अगर आपको इस गेम के अंदर लैग वगैरह देखने को मिलता है ना, तो आपको क्या करना है कि जो नीचे ये पोकेबॉल का आइकन है इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको ऊपर जो सेटिंग लिख रखा है इसके ऊपर क्लिक करना है। Then अब आपको यहाँ पर जाना है एडवांस सेटिंग के ऊपर।
एंड इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके यहाँ पर सामने आता है एक नेटिव रिफ्रेश रेट करके ऑप्शन, तो आपको सिंपली इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद आपको जो है एक इन्हेंसमेंट देखने को मिलेगी आपके गेम प्ले के अंदर। तो अभी आप देख सकते हो कि यहाँ पर मेरे को अपने आप से एक स्मूथ वाली फीलिंग आ रही है। अगर आप थोड़ा बैक करके देखोगे ना 10-20 सेकंड पहले, तो आपको वहाँ पर जो इतना मतलब कि स्मूथ पना नहीं आएगा जितना अब आपको लग रहा होगा मेरे वीडियो के अंदर भी, ठीक है। तो आपका नेटिव रिफ्रेश रेट जो है गेम का मैक्सिमम FPS unlock कर देता है, ठीक है गाइस। तो कुछ इस तरीके से आप जो है इस गेम को खेलने की शुरुआत कर सकते हो। और बाकी इसके अंदर और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, बट छोटी मोटी जो चीज़ें रह गई है वो मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। तो देखो आपको नीचे की तरफ जो है कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। ये आपका नियर बाय रेडार है एक तरीके से गेम के अंदर। तो यहाँ पर आप जिस भी पोकेमोन के पास जाकर उसको कैच करना चाहते हो आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको जो ये मतलब कि ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर आपको ये उस पोकेमोन का लोकेशन बता देगा कि वो पोकेमोन कहाँ पर है। तो फिर आप जो है जस्ट रोटेट करना अपनी स्क्रीन को, और जो ये जॉयस्टिक है ना गेम के अंदर की, आपको सिंपली जो है उस डायरेक्शन में ले जाना है जहाँ पर आपका जो ये पोकेमोन का सिग्नल है वो रिसीव हुआ है, ठीक है। तो बस जाते जाना जाते जाना और आप जो है उस पोकेमोन तक जाकर फिर उसको कैच कर सकते हो। एंड इसी तरीके से अगर आपको अपनी प्रोफाइल देखनी है तो प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पर आपके पास जो है पता चल जाएगा कि आपने अभी तक कितना प्रोग्रेस किया है। आपको यहाँ पर जो दिख रहा है ना 750 बाय 4000, ये आपकी XP है कि 4000 XP आपको चाहिए लेवल 5 करने के लिए, और उसमें से आपने अभी तक 750 कर रखी है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर XP बार हो जाता है। एंड टोटल एक्टिविटी के अंदर आपको पता चल जाएगा कि आपने अभी तक कितना डिस्टेंस वॉक किया है, पोकेमॉन कैच करे है, पॉकेस्टॉप आपने कितने अभी तक स्पिन कर रखे है, टोटल XP कितनी आपकी हो रखी है और आपने गेम कब स्टार्ट करी थी। तो ये आपकी टोटल एक्टिविटी के अंदर आ जाता है। बाकी आपके जो है इस गेम के अंदर मेडल वगैरह है जो कि आप मतलब कि कलेक्ट करोगे जब आप किसी पोकेमॉन को कैच करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर पोकेमॉन को कैच करने के लिए आपको मेडल मिलते हैं, मतलब कि और कुछ टास्क वगैरह को कंप्लीट करने पर मेडल मिलते हैं। और इन मेडल की भी बहुत अहमियत है गेम के अंदर, क्योंकि ये आपकी जो लेवल अप करने में भी मदद करेंगे। अब कब करेंगे वो बहुत डिटेल में हो जाएगी बात है, ठीक है। तो इसको अभी हम रहने देते हैं। और बाकी आप इसके अंदर अपने जो है फ्रेंड वगैरह को भी ऐड कर सकते हो, लेकिन इसका जो है एक अलग प्रोसीजर है जो कि मैं आपके साथ कभी शेयर करूंगा किसी और अगले पार्ट में, ठीक है। तो फिलहाल के लिए आप जो है इस जो है वीडियो के माध्यम से सिर्फ pokemon go को खेलना सीखिए, पोकेमॉन वगैरह आज के दिन कैच कीजिए भर भर के, और जो है पोकेस्टॉप वगैरह को स्पिन कीजिए, ठीक है। फिर अगले पार्ट के अंदर हम बात करेंगे एक और न्यू चीज़ के बारे में और जाएंगे एक और कदम आगे इस सीरीज़ के अंदर। ओके गाइस, टिल then आप इतना प्ले कीजिए, एंजॉय कीजिए। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर और अगले पार्ट के अंदर। बाय।